ये क्या होगी, जिस तरह हमारी गाड़ी के बारे में सोच है ना, वो भी बिल्कुल ऐसी सोच रखता है मशीन के बारे में, प्लांट के बारे में। क्या रखता होगा भला? ज़्यादा देर रहे, जिस तरह हम कहते हैं गाड़ी तंग ना करे। और इसी के लिए जी जी मेंटेनेंस कम हो, ज़्यादा खर्चा ना हो, माइलेज बेहतर हो। तो ये सारी चीज़ें जिस तरह हम लोग अपनी गाड़ी के बारे में चाहते हैं या अपने घर के बारे में चाहते हैं, कोई भी ऐसा एसेट जिसको हम ओन करते हैं, जैसे हम चाहते हैं हमारी मैनेजमेंट भी वही चाहती है। तो अगर हम लोग अपना जो काम है उसको अलाइन कर दें मैनेजमेंट के साथ, तो क्या होगा, मैनेजमेंट खुश हो जाएगी और हमारी जॉब पूरी। अब देखिए, यहाँ जिस तरह मैं अभी जिक्र कर रहा था कि मैनेजमेंट हमसे क्या चाहती है, कंपनी के गोल्स हैं ऑप्टिमाइज रखना है रिसोर्सेज को, टाइम रिड्यूस, ब्रेक डाउन टाइम्स उनको कम से कम करना है, या साइकिल टाइम को भी कम करना है। साइकिल टाइम समझते हैं ना, जो प्रोडक्शन साइकिल टाइम होता है उसको भी कम रखना है, कॉस्ट कम से कम रखनी है, हमारे इफेक्टिव कंट्रोल होने चाहिए, हर चीज़ का रिपोर्टिंग टाइम पे हो रही हो। मेंटेनेंस सिर्फ repair, maintenance, break down, preventive maintenance, scheduling, tasking, सिर्फ ये नहीं है। अभी भी ये डिस्कशन हो रही है कि आप मेंटेनेंस में कहते हैं कंपनी गोल्स हैं कि उन्होंने कंपेटिटिव रखना है, ग्रोथ करनी है, मार्केट ज़्यादा लेनी है, या प्रोडक्शन के डिफरेंट ब्रांड्स लेकर आने हैं, डिफरेंट लेट से न्यू प्रोडक्ट्स लेकर आनी है, स्ट्रॉन्ग सिस्टम्स हों, कस्टमर उनके सेटिस्फाइड हों। दो तीन चीज़ों के अलावा क्या ये सारे के सारे हमारे गोल्स भी नहीं हैं मेंटेनेंस वालों के? अगर नहीं हैं तो हम बना लें, बना लेंगे तो हम कंपनी के गोल्स के साथ अलाइन हो जाएंगे, तो हमें पता लगेगा कि उसमें मेंटेनेंस ऑफ मशीन वो सिर्फ हमारी अवेलेबिलिटी को इंक्रीज़ करती है, कुछ केसेस में कॉस्ट को भी रिड्यूस करती है, कुछ चीज़ केसेस में क्वालिटी को भी बेहतर करती है। बट हम लोग एक्चुअली जो कंपनी का ज़्यादा फ़ायदा कर रहे हैं वो कंपनी को गोल्स को मीट करने में कर रहे हैं। तो हमने अपनी मेंटेनेंस को उस तरफ उस तरह से करना है, ठीक है। तो मोटिवेशन ये होनी चाहिए कि आप अपने गोल्स को आप समझें कि हर बंदा हम में से, चाहे वो सबसे पीछे बैठे हुए हैं, आप दो टेक्नीशियंस हैं हमारे पास, सबसे बड़ा किरदार इनका है। तो जो मैनेजमेंट चाहती है अगर वही चाहेंगे आप लोग, तो कंपनी खुद ब खुद बेहतर होना शुरू हो जाएगी, कल्चरल चेंज आ जाएगा। तो उनकी प्रॉब्लम समझें, उसके देखते हुए आज हम वो सारी चीज़ें सीखेंगे, इसमें कोई मसले वाली बात नहीं कि हम किस तरह से इसको करेंगे, हम अलाइन किस तरह से करते हैं। अच्छा, एक छोटी सी हम वीडियो देखेंगे, उसमें एक एग्जांपल है आप लोगों के लिए।
एक हैं, आप में से कोई आसिफ तो नहीं है? एक इंजीनियर हैं आसिफ साहब, वो बहुत ज़्यादा काम करते हैं, उनका हर वक्त फ़ोन जो रिंग करता रहता है बट उसे उठाते नहीं, ज़्यादातर कॉल्स नहीं लेते हैं। आप में से कोई ऐसा है जिसको कॉल्स आती हैं और वो कॉल आंसर नहीं कर सकता मोस्ट ऑफ द टाइम? तो वो करते क्या हैं, रिपेयर की, फिर मीटिंग आ गई, फिर कोई ब्रेकडाउन आ गया, फिर चले गए, फिर मीटिंग आ गई, फिर कुछ प्लानिंग को टाइम दे दिया, कुछ स्केड्यूल कर ली चीज़ें, फिर रिपेयर, फिर मीटिंग, फिर कुछ चीज़ें एग्जीक्यूशन हैं, न्यू प्रोजेक्ट्स वगैरह वो करवा लिए, फिर रिपेयर आ गई, फिर मीटिंग है, फिर इन्वेंट्री को देख लिया, फिर रिपेयर आ गई, फिर वेंडर कोई आ गया आपके पास मीटिंग के लिए, फिर मीटिंग आ गई। मीटिंग्स बहुत ज़्यादा करते हैं और उसके साथ फॉलोअप्स, फॉलोअप्स, फॉलोअप्स। हमारा 24 घंटे का यही काम है। फॉलोअप कौन कौन करता है? सारे करते हैं। जिसको जो काम दे दिया उसने तो वो काम नहीं अपना करना, वो हमने उससे फॉलोअप जब बार बार करेंगे वो शर्मिंदा होगा तो फिर वो करेगा। अच्छा, उसी के बरक्स एक ज़हूर साहब हैं। ज़हूर साहब बहुत अपने काम को इफ़ेक्टिवली करते हैं और मेंटेनेंस की सारे प्लानिंग और स्ट्रेटजीज़ को जानते हैं। हमें से ज़हूर तो कोई नहीं है? अच्छा, वो बात जी, वो अडेप्टिव हैं। अडेप्टिव क्या होता है कि नई चीज़ों को सीखते हैं। जिस तरह आज डिस्कशन हो रही है, इस डिस्कशन को सिर्फ सुन लेंगे और थोड़ी देर बाद भूल जाएंगे तो अडेप्टिव ना हुए। होगा कि जो चीज़ें आपके काम की है उनको आप लें, आप टीम को मैनेज करें, सिस्टम्स बनाएं, आपके कंट्रोल स्ट्रांग हों, एनालिसिस की कैपेबिलिटीज़ हों आपके अंदर, और आप केपीआईज अच्छे बना लें। अगर आप ये काम कर लेंगे आपका वर्कलोड कम हो जाएगा। वो जो पहले हमने देखा था ना कि मीटिंग्स, रिपेयर, अगर आप थोड़ा सा कंट्रोल कर लेंगे तो क्या होगा, आपका वो वाला काम कम हो जाएगा टीम के साथ। और आप, और इसमें बड़ी की है टीम की, कि आपने सिर्फ ये चीज़ें खुद नहीं सीखनी, ये आपने जाके लोगों को भी समझानी है, किसी ऐसे क्लासरूम में या पर्सनल कैपेसिटी में, या आप सिस्टम्स ऐसे बना दें कि टीम को वो सिस्टम खुद ब खुद ड्राइव करे। हम वो भी डिस्कस करेंगे कि आप यहाँ से सीख के चले गए, एक सिस्टम इंप्लीमेंट किया कि टीम की सारी की सारी आपके साथ उसमें इंगेज रहे। मेंटेनेंस के असल में काम है planning, scheduling, executions, meetings, vendors के साथ, बस। और उस बेचारे ने कुछ नहीं करना होता। रिपेयर्स पे जाना, बहुत ज़्यादा जाना हमारे हमारा काम नहीं होना चाहिए। तो अगर आप मिस्टर ज़हूर की तरह नहीं हैं तो परेशान होइएगा, इंशाल्लाह एक दिन किसी ना किसी तरीके से आप पहुँच ही जाएंगे, स्पेशली इस कोर्स के बाद। अच्छा, टास्क मैनेजमेंट से रिलेटेड ही हम एक छोटी सी के टास्क को प्लान और स्केड्यूल किस तरह करते हैं, एक छोटी सी और वीडियो देखते हैं। जो लिखा हुआ है वो तो मैं आपको वैसे ही बता दूंगा, लेकिन वैसे ही बताइएगा प्लान क्या होता है। कोई शख्स नॉर्मल लाइफ में प्लान क्या होता है?
नहीं माइंड में सोचना
किसी काम की मनसूबाबंदी करना कि इसको किस तरीके से करना है।
किस तरीके से करना है, बहुत बहुत अच्छा जवाब दिया आपने।
लेकिन सर जब सुबह हम आते हैं जो काम शुरू करना चाहते हैं वो हम नहीं शुरू करते कोई और काम शुरू करते हैं। ऐसा भी होता है।
बिल्कुल होता है ऐसा, ये होगा, ये बहुत दफ़ा। अगर आप वो जो पहली एक्टिविटी हो रही थी वो इसी वजह से हो रही थी कि आपको पता हो कि प्रायोरिटी क्या है, आपने उसको स्टैक किया होगा, आप, आप पहले उसका काम को शुरू करेंगे। और बेहतर तरीका होता है कि जो आपके सबसे सुबह वाले टाइम होता है ना, लेट से आठ से नौ, जो हम मीटिंग में ज़ाया कर देते हैं सारा का सारा टाइम, नहीं, मीटिंग छोटी होनी चाहिए। अगर आप मीटिंग का टाइम कंट्रोल कर सकते नहीं कर सकते फिर तो आपसे कोई गिला नहीं है, लेकिन कंट्रोल कर सकते हैं उसको छोटा, जो आपकी अपनी पर्सनल मीटिंग है छोटे से छोटा रखें, स्पेशली जो मॉर्निंग वाली हैं। प्लानिंग क्या होती है कि किस काम को कैसे करना है, कब करना है। कब करना एक्चुअली स्केड्यूल का पार्ट है। स्केड्यूलिंग और प्लानिंग में क्या फ़र्क होता है? स्केड्यूल में भी तो ये करते हैं हम लोग,
शेड्यूलिंग में टाइम इन्वॉल्व हो जाता है, एग्जैक्ट टाइम इन्वॉल्व हो जाता
उसमें मैपिंग होती है।
उसमें एग्जैक्ट इन्वॉल्व होता है। और क्या होता है, और कौन करेगा,
और रेगुलर इंटरवल ऑफ टाइम के बाद उसको स्केड्यूल।
उसमें टाइम होता है और कौन करेगा, ठीक है। प्लानिंग में है क्या है और कब, क्या करना है, कब करना है। स्केड्यूलिंग होती है कौन करेगा, कब होना है। आप में से कोई प्लानर है? एक साहब थे प्लानिंग में, कोई प्लानर नहीं है। कोई स्केड्यूल्स बनाते हैं मेंटेनेंस के?
कंडीशन मॉनिटरिंग का बनाते हैं। कंडीशन मॉनिटरिंग
कंडीशन मॉनिटरिंग, इस पर हमारी वैसे काफ़ी लंबी बात होगी, लेकिन आप लोग मेंटेनेंस में लेट से मैकेनिकल मेंटेनेंस है, बेरिंग्स आप बता रहे थे कि आप चेंज करते हैं या आपको ज़्यादा प्रॉब्लम उसका आता है, आप आप भी बता रहे थे, तो क्या आप स्केड्यूल नहीं करते बेरिंग्स की रिप्लेसमेंट? कोई स्केड्यूल होता है ना, लेट से दो साल बाद होगा चेंज।
कंडीशन मॉनिटरिंग वाले करते हैं, जब वो कहते हैं रिप्लेस करते हैं हम करते हैं।
अच्छा, आप लोग स्केड्यूल नहीं करते, कंडीशन मॉनिटरिंग वाले करते हैं।
नहीं
आपकी मेंटेनेंस प्लानिंग का department नहीं है?
वो तो सर पावर प्लांट्स में होती है ना शेड्यूलिंग प्रेडिक्टिव मेंटेनेंस है।
मशीन की कंडीशन मॉनिटरिंग होती रहती है, जब देखते हैं तो अलार्मिंग आती है कि ये उस वक्त हम इसको चेंज।
जैसे कंप्रेसर के चेंज करनी है।
नहीं, एक एक है आपकी कंडीशन बेस्ड, उसको कहते हैं सीबीएम। एक आपकी टीबीएम भी तो होती है, टाइम बेस्ड मेंटेनेंस।
वो करते हैं, उसकी फिल्टर चेंजिंग है, ऑयल चेंजिंग है, वो स्केड्यूल है, उसकी प्रिवेंटिव भी हम उसे कंसिडर कर लेते हैं, क्योंकि अगर वो उसमें कोई डेल्टा वगैरह कोई एबनॉर्मलिटी है या नहीं, लेकिन टाइम बेस हमने वो चेंज करनी है।
हाँ, तो वो स्केड्यूल होता है ना उसका एक। जी जी बिल्कुल ऐसा ही है। जी। प्लानिंग में क्या आपके पास आते हैं, सॉरी प्लानिंग में आपके पास आते हैं कि आपने जो आप प्रिवेंटिव मेंटेनेंस प्लान करते हैं, करेक्टिव एक्शंस होते हैं, रिप्लेसमेंट ऑफ पार्ट्स होती हैं, चीज़ें होती हैं। स्केड्यूल में आप क्या करते हैं कि स्केड्यूल्स में आप जो चीज़ें आपने प्लान की होती हैं उसको किसी ना किसी को असाइन करते हैं, उसमें प्रोडक्शन वालों से टाइम लेते हैं। अब ऑब्वियसली अगर आप फिल्टर वगैरह चेंज कर रहे हैं तो आप ये देखते होंगे, लेट से आप कंप्रेसर के फिल्टर चेंज कर रहे हैं, आप किसी ना किसी से कम्युनिकेट करते होंगे या कोई ऐसा टाइम सेलेक्ट करते होंगे जिसमें वो आप मशीन डाउन पे लेके जा सकते हैं, तो वो आपने स्केड्यूल ही किया एक्चुअली। तो आप स्केड्यूलिंग करते हैं, तकरीबन सब लोग ही करते होंगे। प्लानिंग एंड स्केड्यूलिंग मेंटेनेंस का हर बंदा ही करता होगा, आप भी करते होंगे, ऐसे ही है ना? तो आप कोई ऐसी अपनी शेयर करेंगे कि आपने प्लान किया हो और वो टाइम पे एग्जीक्यूट ना हुआ हो?